हेलो एवरीवन, आप सबको धनतेरस की हार्दिक शुभकामनाएं। सो गाइस, आप सबको जो है आज धनतेरस है और धनतेरस आज और कल दोनों दिन है। सो, माँ लक्ष्मी की कृपा आप सब पे बनी रहे। <laughs> सो, यही ब्लेसिंग्स रहेंगी आप सबके लिए। जो भी मेरे व्यूवर्स, मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, उन सब के लिए मैं प्रार्थना करूँगी कि कभी उनको धन की कमी ना हो, माँ लक्ष्मी उनके घर को पधारे और बहुत सारी ब्लेसिंग्स दे अपनी, गणपति बप्पा अपनी ब्लेसिंग्स दे, लक्ष्मी माँ तो देंगी ही। सो, इस बार की दिवाली आपके लिए बहुत खूबसूरत से गुजरे। मैं आप सबके लिए यही एक मेरी एक विश रहेगी कि दीपावली आप सबके लिए बहुत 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 अच्छी बीते। सो, चलिए करते हैं आज की रीडिंग को स्टार्ट। देखते हैं कि आपके पर्सन की CURRENT FEELINGS क्या हैं आपके लिए, ठीक है। CURRENT FEELINGS आपके पर्सन की देखेंगे हम। चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, साथ ही बता दूं कि जनरल रीडिंग है, Collective Reading है, इस बात का ख्याल रखना है। और जिनको भी मुझसे personal reading लेनी है, दिए गए WhatsApp नंबर पे ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। देखते हैं कि आपके पर्सन की CURRENT FEELINGS क्या हैं। ओके, सो स्टार्ट करते हैं। प्लीज़ मुझे गाइड कीजिए एंजल्स। ब्रेसलेट का रिव्यू आप सबके सामने है और जिनको भी लेना है दिए गए WhatsApp नंबर पे कांटेक्ट करके बुकिंग को कंफर्म करवा सकते हैं ब्रेसलेट के लिए भी। प्लीज़ मुझे गाइड कीजिए एंजल्स। सो, चलिए देख लेते हैं कार्ड्स, क्या क्या कार्ड्स आए हैं हमारे पास, देखते हैं हम। बॉटम ऑफ द डेक देख लेते हैं। बॉटम ऑफ द डेक है, वाओ, यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पर्सन बड़े शांत हैं। <laughs> अपने आप को बहुत ही शांत रखे हुए हैं ये पर्सन। अपने आप को शांत रखने की कोशिश की जा रही है इस पर्सन की। कोशिश इस तरीके से है कि हाँ, ये पर्सन अपने आप को किस तरीके से मैनेज करे, किस तरीके से अपने आप को हील करे, किस तरीके से अपने आप को एक इस एनर्जी में डाले कि हाँ, ये पर्सन जो है ना आपको लिए, ठीक है, आपके लिए यहाँ पे एकदम से सोच रहे हैं कि हाँ मुझे आ, क्या करना चाहिए, एक्शन लेना चाहिए, डिसीज़न लेना चाहिए, क्या करना चाहिए, है ना। ये पर्सन की ऐसी थिंकिंग मुझे नज़र आ रही है। ये पर्सन जैसे जो है ना आपको लेकर के कहीं ना कहीं ये पर्सन <clears throat> काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, आपको लेकर के काफ़ी ज़्यादा ये पर्सन की थिंकिंग मुझे यही नज़र आ रही है कि आ, ये पर्सन ने लाख चाहा है आपके साथ मूव ऑन होने का, आपके लिए मतलब कि आपसे जो है ना एकदम जुदा रहने का इन्होंने कोशिश किया है कि हाँ ठीक है चलो वो मुझसे बात करे ना करे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे जो है ना मूव ऑन करना है, मुझे मूव ऑन करना है, ठीक है। सो इस पर्सन की एनर्जी ऐसी रही है कि हाँ ये पर्सन ने सोचा था कि हाँ मैं मूव ऑन कर जाऊँगा, बट ये पर्सन मूव ऑन नहीं कर पाए हैं, ठीक। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है, हो सकता है कि लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप हो आपका काफ़ी ज़्यादा, है ना, तो ये भी दिख रहा है। और ऐसा भी नज़र आ रहा है जैसे कि आपके पर्सन आपके लिए, ठीक है, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेकरार हैं। ओके <laughs> चलिए और कार्ड्स निकालते हैं, ये कार्ड्स भी देख लेते हैं कि क्या है आपके पर्सन की फीलिंग्स। ओके सो यहाँ पे ऐसा दिख रहा है मुझे, ऐसा फील आ रहा है कि आपके पर्सन को कहीं ना कहीं ये भी ऐसा लगता है कि जैसे ये आपको डिज़र्व नहीं करते हैं, ठीक है, क्योंकि इन्होंने आपको बहुत तकलीफ़ दी है, बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ दी है, इन्होंने आपको मेंटली बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब किया है, बहुत डिस्टर्ब करते आए हैं ये पर्सन। सो मुझे यहाँ पे दिखता है जैसे कि ये पर्सन जो है ना आपको कहीं ना कहीं, ठीक है, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा हर्ट कर दिया है इस पर्सन ने। इस पर्सन को ऐसा फील होता है ये पर्सन जो है ना बहुत ज़्यादा एक अपने आप को बहुत ओवर स्मार्ट जो समझते थे ना, इनकी ओवर स्मार्टनेस निकल चुकी है अब। अब इनको लग रहा है कि हाँ भाई मुझसे भी स्मार्ट कोई है <laughs> है ना, तो इनसे भी कोई स्मार्ट है, इनको अब पता चल गया है। पहले तो बड़ा गुमान में रहते थे कि हाँ मैं ही स्मार्ट हूँ, है ना, तो वो वाली एनर्जी अब इनकी ख़त्म हो चुकी है। यहाँ पे ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपके पर्सन काफ़ी उदास भी हैं, काफ़ी परेशान भी हैं। ये पर्सन पास्ट की चीज़ों को लेकर के बार बार याद करके रो रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे जो है ना पास्ट में इन्होंने आपको बहुत ज़्यादा हर्ट किया है, बहुत तकलीफ़ें दी हैं आपको, बहुत ज़्यादा आपको ऐसा दिखाया है कि हाँ आप इनके काबिल नहीं हो। ये भी बोल दिया है आपके पर्सन ने कि हाँ तुम मुझे डिज़र्व नहीं करती हो, है ना, या नहीं करते हो, तुम्हारे जैसा पर्सन मुझे अपनी लाइफ में नहीं चाहिए। कुछ लोगों के पर्सन ने इस तरीके से भी बोल दिया है। यहाँ पे ये दिख रहा है और दिख रहा है कि आपके जो पर्सन हैं, देखो यहाँ की एनर्जी क्लियरली बता रही है कि आपके जो पार्टनर हैं आपको लेकर के बहुत ज़्यादा, ठीक है, बहुत ज़्यादा ये सोचते तो हैं, ठीक। यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसे कि रिलीज़ का कार्ड है और ये पर्सन मुझे जहाँ तक दिखता है ना कि दूसरों की बातें ज़्यादातर सुनते हैं, दूसरों की बातें सुन सुन कर, ठीक है, दूसरों की बातों में आ आकर, है ना, अपनी लाइफ बर्बाद करते हैं, आपके लिए जो है अपनी ज़िंदगी बर्बाद करते हैं। देखो यहाँ पे क्या होता है, किसी और की बातों में आ जाते हैं और कुछ भी कर देते हैं, कुछ भी बोल देते हैं। इनके बोलने का कुछ जो है ना एक होता है ना कि हाँ ये पर्सन मैच्योर है तो ये ये नहीं बोलेगा, तो वो ऐसा नहीं है। आपके पर्सन जो है ना कभी कभी ऐसी हरकतें कर देते हैं कि लगता है कि क्या है ये बंदा, ये बंदा के माइंड सही है या नहीं है, है ना। तो कभी-कभी हो जाता है ऐसा, ऐसे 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 फीलिंग्स आ जाती हैं आपके पर्सन को। आपके पर्सन को लगता है कि हाँ ये पर्सन जो है ना आपको डिज़र्व नहीं करते हैं, क्योंकि अब जो है इनको एहसास हो चुका है। देखो यहाँ पे इतना ज़्यादा मेहनत करने के बाद से, इतना ज़्यादा एफर्ट्स डालने के बाद से जो रिलेशन बना था आप दोनों के बीच में, वो इन्होंने गंवा दिया है अपनी बेवकूफ़ियों के कारण से, अपनी अपनी आ, अपनी ईगो की वजह से, अपने एटीट्यूड की वजह से। क्योंकि यहाँ पे ये पर्सन की एनर्जी दिख रही है कि सैड है, उदास है, परेशान है, मेंटली बहुत ज़्यादा ये पर्सन परेशान है, ठीक है। ये पर्सन खुश नहीं है, यहाँ मुझे ये नज़र आ रहा है। और यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसे ये पर्सन जो है ना, देखो ये पर्सन और आपके बीच में एज गैप हो सकता है, या ये पर्सन इस तरीके से इतना ज़्यादा उदास है कि इन्होंने खुद से, ठीक है, खुद से दूरियां बना ली हैं, खुद को किसी और के साथ आना बैठना है ना, ये नहीं कर रहे हैं ये पर्सन। ये पर्सन का दिख रहा है जैसे कि ये एक आइसोलेशन में रहना है ना, आइसोलेट कर लिया है इन्होंने खुद को, अपने आप को। ऐसी एनर्जी भी नज़र आ रही है आपके पर्सन की। ऐसा दिखता है कि आपके पर्सन बार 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 उसी चीज़ के बारे में सोच सोच करके अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो है ना आपके लिए कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं, कोई डिसीज़न नहीं ले रहे हैं, सिर्फ ये यही सोच रहे हैं कि हाँ मैंने गलती की, मैंने गलती की, मैंने गलती की, लेकिन गलती की तो सुधार कैसे सकते हैं, ये पर्सन ये नहीं सोच रहे हैं। यहाँ पे ये एक एक डिसीज़न पे नहीं पहुँच पा रहे हैं। मुझे यहाँ की एनर्जी के अनुसार से ये फील होता हुआ नज़र आ रहा है। चलिए और कार्ड्स देखते हैं क्या है कार्ड्स की एनर्जीज और क्या मुझे बता रही हैं। प्लीज़ मुझे गाइड कीजिए angels. Okay, so two cards हैं मेरे पास आए हैं। आए हो मेरी जिंदगी में तुम बहार बनके, मेरे दिल में यूं ही रहना है, मेरे दिल में यूं ही रहना, तुम प्यार प्यार बनके आए हो मेरी जिंदगी में तुम बहार बनके। चलिए यहाँ पे कुछ मैं कार्ड्स निकाल रही हूँ, <clears throat> देखते हैं कि आपके पर्सन जो है उनकी फीलिंग्स क्या हैं। <clears throat> Okay, so knight of pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn आपके पर्सन का साइन हो सकता है। <clears throat> तो यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि आपके जो पर्सन है, मैं यहाँ की एनर्जी यही फील कर पा रही हूँ कि आपके पर्सन इन और आउट, इन और आउट करते रहते हैं आपकी लाइफ में, आना जाना आना जाना इनका कंटिन्यूअस लगा लगा रहता है, कंटिन्यू करते रहते हैं ये पर्सन। एकदम से आपके बारे में नहीं सोचते हैं, आपकी फीलिंग्स के बारे में नहीं सोचते हैं और आपके बारे में सोच करके ये पर्सन डिसीज़न बिल्कुल भी नहीं ले पाते हैं, इनका आना जाना लगा रहता है, जिसकी वजह से मुझे लगता है कि आप भी बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाते हो क्यों होगे, क्योंकि यहाँ पे जो है ना ये पर्सन आपको इतना पेन ही देते हैं, इतनी तकलीफ़ ही देते हैं कि आप खुद भी, ठीक है, खुद भी यहाँ कोई डिसीज़न नहीं नहीं ले पाते हो कि मुझे क्या करना चाहिए, मुझे मूव ऑन कर जाना चाहिए या इस पर्सन का वेट करना चाहिए। आप खुद भी इतना ज़्यादा कंफ्यूज रहते हो, ठीक है। मुझे यहाँ की एनर्जी ये बता रही है कि आप बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं, ओके। सो ये है। और मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि आपके पर्सन कहीं ना कहीं आपके बारे में, यानी कि एक एक जो डिसीज़न होता है, एक आने की चाहत जो होती है ना, वो उसके बारे में सोचते हुए नज़र आ रहे हैं ये पर्सन। चलिए कार्ड्स देख लेते हैं। थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है, Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius, six of cups, king of swords, Gemini, Libra, Aquarius and है द फूल का कार्ड। एकदम आपके जो पार्टनर हैं, मैं देखूँ तो कहीं ना कहीं आपके पार्टनर में या ये देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर एफर्ट्स डालने के बारे में सोचते हुए तो नज़र आ रहे हैं। देखो, एफर्ट्स डालना, एफर्ट्स डाल करके इस रिलेशनशिप को सक्सेसफुल बनाना, ठीक है, काफ़ी बड़ी बात होती है। आपके पर्सन स्टैंड नहीं ले पा रहे हैं, मुझे लगता है कि आप दोनों के बीच में फादर इश्यूज़ हैं, ठीक है। आपके पर्सन के फादर आप दोनों के रिलेशनशिप के लिए एग्री नहीं कर रहे हैं। मुझे जहाँ तक लगता है, जहाँ तक मुझे फीलिंग्स आ रही हैं कि ये पर्सन के साथ यही प्रॉब्लम है। और यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसे कि आ, आपके पर्सन कई बार, ठीक है, आपको कॉल करते हैं या फिर कभी अनब्लॉक कर देते हैं, कभी ब्लॉक कर देते हैं, कभी ब्लॉक कर देते हैं, फिर अनब्लॉक कर देते हैं, ऐसे बार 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 ये करते रहते हैं आपके साथ। तो ऐसा भी दिख रहा है कि आपके पार्टनर आपको लेकर, ठीक है, कहीं ना कहीं इनकी एनर्जी ऐसी हो जाती है, कहीं ना कहीं ये ऐसा फील कर पाते हैं कि क्या मैं राइट हूँ, क्या मैं ये जो कर रहा हूँ वो सही है, ठीक है। यहाँ पे ऐसी एनर्जी मुझे नज़र आ रही है और यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर आपको लेकर बहुत ही ज़्यादा, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा स्टक से हो चुके हैं। यहाँ पे ये पर्सन को क्या करना है, यानी कि फ्यूचर में, फ्यूचर को लिए, ठीक है, फ्यूचर के लिए इस पर्सन को क्या करना है, क्या डिसीजंस लेने की ज़रूरत है, इस पर्सन को कोई आइडिया नहीं लग रहा है। और ये पर्सन वहीं पे है ना, वहीं पे सोच रहे हैं कि क्या मैं इस रिलेशनशिप में एफर्ट्स डालूं या ना डालूं, ठीक है। कहीं ना कहीं ये पर्सन अपने फ़ायदे और घाटे की बात भी सोच रहे हैं कि हाँ, अगर मैं इस रिलेशनशिप में जाता हूँ तो मुझे फ़ायदा होगा या घाटा होगा। तो कहीं ना कहीं मैं इनका एक वो एनर्जी भी देख पा रही हूँ और ये भी देख पा रही हूँ कि जैसे कि बहुत रूड है ये पर्सन, आपको अपनी फीलिंग्स नहीं बताते होंगे, अपने इमोशंस नहीं बताते होंगे कि हाँ ये पर्सन क्या फील कर रहे हैं, क्या कुछ है इनकी फीलिंग्स, इनके इमोशंस, है ना। ये पर्सन कभी ऐसा नहीं कभी ऐसा नहीं दिखाते, कभी ऐसा नहीं बोलते हैं कि हाँ मैं जो है तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, मैं तुमसे अलग नहीं रह पाता। कभी आई थिंक इस पर्सन ने नहीं बोला होगा आपको, ठीक है। और आप जो है हमेशा जानने की कोशिश में लगे रहते हो कि हाँ ये कुछ तो बोले, कुछ तो बोले, क्योंकि इस पर्सन ने अपनी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल किया है, काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। तो स्ट्रगल करते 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 ये जो टाइम है इनका ना, बहुत इनको जो एक अंदर से वो जो एक होता है ना कि हार्ड फीलिंग्स आ जाती हैं, वो आ चुकी है। अंदर से बहुत मजबूत है ये पर्सन। इनका जो है ना नेचर ही है एकदम से रूडली नेचर है ना, तो ये दिख रहा है। ये पर्सन का ऐसा भी है कि द फूल की एनर्जी है, द फूल की एनर्जी में दिख रहा है कि आपके पर्सन आपको लेकर के एक नई शुरुआत तो करना चाहते हैं, न्यू बिगनिंग है इनके इनके कार्ड्स में, आपके कार्ड्स में कि न्यू बिगनिंग करना है इस पर्सन को। बट वही है कि आपको जो है ना थोड़ा सा सोच समझ के चलना पड़ेगा। यहाँ की एनर्जी यही बता रही है, थ्री ऑफ कप्स भी है। आपके पर्सन आपके साथ लाइफ स्पेंड करना चाहते हैं, या कहें तो कुछ टाइम के लिए ही आना चाहते हैं, बट आना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ पे ऐसा है कि पर्सन आएंगे, ठीक है, आपके साथ सेलिब्रेट करेंगे अपने आ, हो सकता है कि इस पर्सन का बर्थडे आ रहा है, या फिर आपका बर्थडे, या फिर आ, कुछ लोगों की एनिवर्सरी भी आ रही है, ठीक है। तो एनिवर्सरी भी सेलिब्रेट करने की प्लानिंग यहाँ पे चलती हुई नज़र आ रही है, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके पर्सन आपको लेकर के बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही स्ट्रॉन्ग सी फीलिंग्स रखते हैं। ये पर्सन को मैं ये कह सकती हूँ कि इनके अंदर वो पावर है, वो एक है कि हाँ मुझे मुझे वो चाहिए या मुझे करना है तो बस करना है, कुछ और नहीं, मुझे ये करना है तो करना है, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। इस पर्सन की एनर्जी ऐसी है, ठीक है। और मुझे यहाँ पे यही फील हो रहा है इस पर्सन के लिए कि ये पर्सन आपके लिए हो ना हो, ये डिसीजंस ज़रूर लेंगे। ये पर्सन हो सकता है कि आपको हैप्पी दिवाली विश भी करें। आ, आ, और आ, मैं आप लोगों के लिए यही कहूँ कि जिनकी दिवाली नहीं है अगर, ठीक है, जिनकी दीपावली नहीं है, यानी कि जो लोग दीपावली नहीं मनाते हैं, जिनका धर्म अलग है, ठीक है, उनके लिए भी मैं देख पा रही हूँ कि उनका भी कुछ मैसेज आ सकता है, क्योंकि यहाँ पे सिक्स ऑफ कप्स की एनर्जी है, काफ़ी याद आने वाली है आपके पर्सन को। तो मैं जहाँ तक देख पा रही हूँ कि आपके पर्सन आपको मिस बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, आपको कॉल या मैसेज कर सकते हैं, ये छोटा सा भी मैसेज करेंगे लेकिन करने के पूरे पूरे चांसेस इनके बन रहे हैं, ठीक है। सो, मैं यहाँ पे यही देख पा रही हूँ। सो, मैं आप सबसे यही कहूँगी कि दीपावली मनाइए, बहुत अपने परिवार के साथ हंसी खुशी से मनाइए, लेकिन इसके साथ ही अपनी सुरक्षा को भी ध्यान रखना है। सुरक्षित होकर के जो है दीपावली मनाइए। आपको लक्ष्मी माता और Deepawali, happy Deepawali in advance. So चलिए करते हैं अब रीडिंग को ख़त्म, मिलते हैं फिर अगली रीडिंग में। Bye bye.